फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo V thirty Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल मोबाइल फ़ोन में bluetooth की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के bluetooth में अगर प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको ना नीचे आना है। यहाँ पर आपको ना एक ऑप्शन मिलता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला bluetooth का, bluetooth का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में ये क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका नीचे कैच के सामने डेटा ये जीरो हो जाता है, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है, तो ये जो bluetooth का ऑप्शन सेलेक्ट किया था ना, इसके ऊपर आना है इस, इस तरीके से। तो ऊपर की साइड आपको एक ऑप्शन मिलता है ये एंड्रॉइड सिस्टम, एंड्रॉइड सिस्टम पे भी टैप करना है। इसके अंदर भी आपको स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर भी आपको इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का है ना ये ऑप्शन शो हो जाता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। <clears throat> फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो आपको अगले पेज में सबसे नीचे ये इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो रीसेट हो जाएगा और आपके bluetooth की जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का ना बैकअप ले लीजिए, ठीक है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके bluetooth की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।